Hello and welcome back to Aspirants NCERT के इस लेक्चर सीरीज में today we are going to cover chapter two of class six geography, जिसका नाम है Lattitude एंड Longitudes, अक्षांश और देशांतर। इंपॉर्टेंट चैप्टर है क्योंकि Lattitude Longitude से क्वेश्चन बनते हैं और इस चैप्टर में जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर होने चाहिए सारे ही हम इस वीडियो में कवर कर लेंगे। इस वीडियो को पढ़ने के बाद आपको फैक्ट्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, important point of view, important points के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको ये चैप्टर फिर कभी नहीं पढ़ना पड़ेगा। ओके, तो पहले सबसे पहले स्टार्ट करते हैं Lattitude अक्षांश क्या होते हैं। तो अक्षांश होते हैं पैरेलल सर्कल होते हैं जो कि इक्वेटर के होते हैं। तो इक्वेटर आप सभी जानते हैं इक्वेटर कैसा होता है। तो इक्वेटर देखिए ये हमारा हो गया अर्थ, और इसको जो बीच में दो भागों में बांट डिवाइड करता है जीरो डिग्री, इसे हम कहते हैं इक्वेटर। और ये क्या होता है, सर्कल होता है, क्योंकि अगर आप इक्वेटर के माध्यम से अर्थ को दो भागों में बांट देंगे तो आपको दो अर्धगोले मिलेंगे। तो इससे साबित होता है कि इक्वेटर क्या है, सर्कल है। तो इसी के पैरेलल नॉर्थ साइड में भी और साउथ साइड में जो सर्कल खींचे जाते हैं उन्हें कहते हैं हम Lattitude. तो parallel circles to the equator are called Lattitude. अब आइए इस चित्र को समझते हैं, क्योंकि ये चित्र काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इस चित्र के माध्यम से ही हम सारा जो इंपॉर्टेंट Lattitude से उनको समझ लेंगे। अब यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये हमने अर्थ को ड्रॉ किया है, इसमें ऊपर आपको नॉर्थ पोल, नीचे दिख रहा होगा साउथ पोल, बीच में यहाँ दिख रहा है जीरो डिग्री, इसे कहते हैं इक्वेटर। अच्छा, ये जो फिगर है ये टेम्परेचर के आधार पर बनाया गया है, ध्यान रखेंगे जो अर्थ अर्थ टेम्परेचर रिसीव करता है सन से, उसके आधार पर बनाया गया है। तो जीरो डिग्री से जब आप नॉर्थ में twenty three and half degree north Lattitude तक जाएंगे तो ये क्या है, ये आपका कहलाता है ट्रॉपिक ऑफ Cancer कहलाता है, ट्रॉपिक ऑफ Cancer. इसे हिंदी में हम कहते हैं कर्क रेखा। तो आपका twenty three and half degree north Lattitude क्या कहलाता है, कर्क रेखा। ठीक इसके उलट आप साउथ में आएंगे twenty three and half degree south equator की तरफ, Lattitude की तरफ आएंगे तो इसे हम कहते हैं Tropic of Capricorn, Capricorn okay. और ये जो ट्रॉपिक ऑफ Capricorn है इसे हम मकर रेखा कहते हैं, इसे भी आप जानते रहें। और ये यहीं पर क्यों है, ये बड़ा सवाल है कि ये दोनों आखिर ये थर्टी डिग्री पर क्यों नहीं है, थर्टी फाइव डिग्री पर क्यों नहीं है, क्यों ये twenty three and half degree north पे है और ये क्यों twenty three and half degree south पे है। देखिए रीज़न ये है कि जो हमारा सन है ना, ये सन जब पृथ्वी पर अपनी लाइट्स बिखेरता है तो सन कभी भी नॉर्थ साइड में, पृथ्वी के जीरो डिग्री इक्वेटर के नॉर्थ साइड में twenty three and half degree north से आगे, it means इसके आगे, इसके नॉर्थ साइड में थर्टी डिग्री फोर्टी डिग्री इधर, ये कभी भी twenty three and half degree north से आगे सीधा लंबवत दोपहर में कभी भी नहीं चमकता है। तो जो सन है वो twenty degree half half twenty degree and half degree north से twenty three and half degree south के बीच में ही सन कभी न कभी किसी न किसी जगह पर लंबवत चमकता है, बिल्कुल वर्टिकल होता है, बिल्कुल सिर के ऊपर होता है। लेकिन इसके बियॉन्ड चाहे ये नॉर्थ में हो चाहे ये साउथ में हो, कभी भी सन जो है बिल्कुल वर्टिकल, बिल्कुल सिर पर नहीं चमकता है किसी भी रीजन में। ओके, तो इन दो रीजन्स को मार्क करने के लिए ना एक ये इमेजिनरी लाइन हमने खींच दिया, जिसको हमने एक नाम दिया नॉर्थ में कर्क रेखा और हमने उसको साउथ में नाम दिया मकर रेखा। ओके, बहुत उसके बाद अलावा उसके कुछ बहुत ज़्यादा इसका कोई इंपॉर्टेंस नहीं है। अब आइए, अब देखिए, चूँकि अब यहाँ पर सन जो है बिल्कुल लंबा चमकता है, बिल्कुल सीधा रहता है, वर्टिकल रहता है और ज़्यादा यहाँ पर हीट दे रहा है। तो जब सन यहाँ पे ज़्यादा हीट देगा तो जाहिर सी बात है यहाँ पे गर्मी भी ज़्यादा होगी, और गर्मी होने की वजह से ये वाला क्षेत्र जो है इसे हम कहते हैं उष्णकटिबंधीय क्षेत्र है, Torrid Zone भी इसे कहते हैं, Torrid Zone, क्योंकि यहाँ पे गर्मी ज़्यादा होती है इस रीजन में, आपके इस रीजन में काफ़ी ज़्यादा गर्मी होती है। ओके, इसके बाद जब आप twenty three and half degree north से ऊपर नॉर्थ की तरफ जाएंगे तो यहाँ से लेकर के sixty six and half degree north ये जो क्षेत्र है ना, इस क्षेत्र में सन कभी ना कभी, मतलब सन कभी नहीं कभी नहीं, अक्सर ही जब भी वो नॉर्थ गोलार्ध में रहेगा तब भी, जब साउथ में रहेगा तब भी यहाँ पर सूर्य की जो है रोशनी पहुँचती है। ओके, इस रीजन में पहुँचती है। तो क्या होता है कि यहाँ पर सूर्य की किरणें पहुँचती हैं, लेकिन उतना नहीं जितना कि Torrid Zone में पहुँचती है, इसलिए यहाँ पे, यहाँ पर भी गर्मी होती है, लेकिन इस Torrid Zone के कंपैरिजन में कम गर्मी होती है। तो इसे हम कहते हैं नॉर्थ टेम्परेट जोन, मतलब ज़्यादा गर्म नहीं, ज़्यादा ठंडा नहीं। और जो sixty six and half degree north Lattitude है, इसे हम Arctic circle के रूप में भी जानते हैं। नॉर्थ पोल में आपका Arctic circle है और साउथ पोल में आपका Antarctic circle है। ओके, अब ये sixty six and half degree north में ही क्यों बना? रीज़न इसका ये है कि इसके बियॉन्ड, इसके बियॉन्ड कभी भी जो सन है वो धरातल से ऊपर नहीं उठ पाता है, हमेशा धरातल से चिपक कर, मतलब उसकी किरणें जो है ना बिल्कुल तिरछी, बिल्कुल तिरछी आती हैं। और इसके बियॉन्ड छः महीने आप उत्तरी गोलार्ध में रात होती है, छः महीने उत्तरी गोलार्ध में दिन होता है। तो जब सूर्य जो है उत्तरायण होता है, it means जब सूर्य नदर्न हेमिस्फीयर में होता है, उस समय जो नॉर्थ पोल वाला हिस्सा होता है, जो Frigid Zone होता है, यहाँ पर दिन होता है। लेकिन जैसे ही सूर्य जो है सदर्न हेमिस्फीयर में चला जाता है, दक्षिणी गोलार्ध में चला जाता है, जो नदर्न हेम, जो Frigid, Frigid Zone है, यहाँ पर छः महीने रात हो जाती है। तो इस वजह से इसको ये Arctic circle नाम दिया गया। और चूंकि यहाँ पर सूर्य की किरणें उठती ही नहीं सरफेस, सरफेस से ऊपर, तो यहाँ पे ज़्यादा हीट इनको मिल नहीं पाती, जिस वजह से यहाँ पे बहुत ठंड होती है। तो इसे हम कहते हैं Frigid Zone. तो हमने Torrid Zone, net north temperate zone और Frigid Zone को समझ लिया। ठीक सिमिलर चीज़ें यहाँ पर हैं, साउथ टेम्परेट जोन और ये Antarctic circle हो जाता है यहाँ पे, बस ये डिफरेंस होता है, बाकी Frigid Zone यहाँ पर भी देखने को मिलता है। तो ये हमने कुछ चीज़ों को टेम्परेचर के आधार पर लॉटी Lattitude को देख लिया। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है समझना और इसे आप दिमाग में रखे रहेंगे क्योंकि आगे भी ये बहुत ही ज़्यादा काम आने वाला है। Okay, next question, next point, let अब हम बात करेंगे लॉन्गिट्यूड्स की। तो लॉन्गिट्यूड्स क्या है? इमेजिनरी लाइन है on the globe running from north to south. अब ये आप मान लीजिए आपका अर्थ है, तो ये आपका देखिए यहाँ से ये क्या है, जो नॉर्थ से साउथ इमेजिनरी लाइन है जो कि अर्थ के नॉर्थ पोल को साउथ पोल से कनेक्ट करती हैं। सॉरी, इसको इस तरह से बनाते हैं। ये इमेजिनरी लाइन है जो अर्थ के नॉर्थ पोल को साउथ पोल से कनेक्ट करती है, उन्हें कहते हैं Longitude, okay, देशांतर रेखाएं कहते हैं। इनका इंपॉर्टेंस ये है कि ये जो देशांतर रेखाएं होती हैं और जो आपकी अक्षांश रेखाएं होती हैं, इनके दोनों के साथ में यूज़ करके हम किसी भी अर्थ पर किसी भी प्लेस को जान सकते हैं, किसी भी जगह के टाइम को हम डिसाइड कर सकते हैं कि यहाँ पे इस समय मेरे टाइम के रिस्पेक्ट में क्या टाइम हो रहा होगा। तो ये सब चीज़ें हमने थ्योरी वाले पार्ट में डिस्कस किया है, जो आपका थ्योरी वाला भी एक वीडियो आपको दिया जाता है एनसीईआरटी का, तो उसमें हमने इसको डिस्कस किया, वहाँ से आप कवर कर लेंगे। यहाँ हम बस फैक्ट वगैरह इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखेंगे। प्राइम मेरिडियन क्या है? Prime meridian passes through Greenwich, जो लंदन में स्थित ग्रीनविच है, जिसे जीरो डिग्री प्राइम मेरिडियन जिसे कहते हैं, वो जीरो डिग्री देशांतरी रेखा है, ये पास होती है यहाँ से। तो ये एक यहाँ और फैक्ट है यहाँ पे। Eighty two, eighty two degree and thirty minute east वाला जो देशांतर रेखा है, जो Longitude है, ये अर्थ का जो, सॉरी, इंडिया का स्टैंडर्ड टाइम जोन है, स्टैंडर्ड टाइम मेरिडियन है। मतलब भारत में जो टाइम कैलकुलेट किया था वो 82 डिग्री 30 मिनट ईस्ट से कैलकुलेट किया जाता है, और विश्व में जो कैलकुलेट किया था वो जीरो डिग्री ग्रीनविच के पास जो गुजरती है प्राइम मेरिडियन, उसके माध्यम से कैलकुलेट किया जाता है। Okay, next, how to calculate the time difference. तो टाइम डिफरेंस कैसे कैलकुलेट करते हैं, इसका मतलब क्या हुआ, जैसे मान लीजिए कि आप जो हैं 150 डिग्री ईस्ट पर हैं और दोपहर के 12 बज रहे हैं वहाँ पे, और आप जानना चाहते हैं कि इस समय 120 डिग्री वेस्ट साइड में क्या टाइम हो रहा होगा। तो इस तरह के क्वेश्चन को लगाने के लिए, समझने के लिए आपको आ, ये कैलकुलेट करना पड़ता है टाइम का डिफरेंस। और ये आपको आएगा जब आप Lattitude Longitude के बारे में अच्छे से समझेंगे, उनके बीच के डिफरेंसेस को समझेंगे, तब इस चीज़ को समझ पाएंगे। अच्छा, इस चीज़ के लिए आपको थ्योरी वाला पार्ट देखना पड़ेगा, उसमें हमने बहुत अच्छे से डिटेल में कई सारे क्वेश्चन भी सॉल्व करवाए हैं और उसमें अच्छे से समझाया है कि कैसे इस प्रकार के टाइम को आप कैलकुलेट कर सकते हैं। तो आपको ये चीज़ें वहाँ से देख लेनी होंगी। ओके, तो ये हमने कवर कर लिया चैप्टर नंबर 2। तो I hope कि आपको वीडियो पसंद आएगा। हमने सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में कवर कर लिए। तो इसके बाद जैसा लगा आपको वीडियो उसके हिसाब से आप कमेंट करें। इसके बाद मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।